हेलो फ्रेंट्स मैं हुरूस गोल और आज इस वीडियो में जास्ट के आप देख सकते हैं हम करने वाल हैं स्पीटर्स कंपेरिजन दो ऐसे फोन्स का जो के एक्जक्टली सेम प्राइस में आते हैं और सेम स्पेस्फिकेशन के साथ आपको देखने के लिए मिलते हैं पांच टेस्ट हम इस वीडियो में करेंगे जो के नाम आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं फ्रेंट्स रीबू टेस्ट जो है वो और रेडी कम्प्लीट हो चुका है और आप देख सकते हैं रैडमी फाइब यहां पर वीनर है अब हम जल्दी से बढ़ते हैं अपने अगले टेस्ट की तरफ फ्रेंट्स जो कि है यहां पर एप प्रोसेशिंग टेस्ट एक है करके हम इन सब एप्स को यहां पर खोल के देखेंगे और देखते हैं कि कौन सा फोन यहां पर तेज़ प्रोसेशिंग कर पाता है और सबसे एप्स को खोल पाता है यहां पर आप देख सकते हैं एक पॉंट जो है वो औरी टेनोडी के पास मिल चुका है टेनोडी को टाइगर बोल गेम जो थी वो उसने जल्दी प्रोसेस की यहां पर खुलने में तो यह गेम दोनों फोन्स पर सेम खुल चुकी है अब हम रेस को फोन में पहले स्टार्ट हो पाएगी वहां पर जो है वो काफी सरी प्रोसेसिंग चाहिए होती है और यहां पर आप देख सकते हैं यहां पर आप देख सकते हैं एक एक पॉंट दोनों ही फोन्स के पास अभी हो गया है रेटमी फाइव ने जो एस फोर्ट नाइटो है वो जल्दी प्रोसेस की और रेस जो थी वो पहले शुरू हो गई थी रैडमी 5a में अब हम बड़ते हैं अगली गेम की तरफ जो कहा है यहां पर टैमपलर न्टू और यहां पर आप देख सकते हैं फ्रेंस दोनों ही फोन्स पर प्रसेसिंग शुरू है और यहां पर आप चैस्ट भी करने वाले हैं जिसमें हम देखेंगे कि कितनी गेम्स और या कितनी अपस यह दोनों ही फोन्स अपनी रहाँ में रख पाए हैं और यहां पर आप देख सकते हैं फ्रेंस सब्सक्राइब में अगेन रेड्मी फाइवे जो है वो पराबरी कर चुका है टेनोटी की दोनों फोन्स दो दो पॉइंट पर आ चुके हैं अगली अप यहां पर है गाना अप में आपको बता दों फ्रेंस के यहां पर टेनोटी बहुत ही स्लो हो चुका है इसकी प्रसेसिंग जो हो बिल्कुल बंद हो चुकी है और इवन यहां पर आप देखें फ्रेंस जब मैं चुकी है तनोटी की ऐसे में इसी टेस्ट को आगे सीब करना मुझे लगता है यहां पर कुछ फाइदा मन है प्रेंस, एक बार हम यहां तक का रैम मनेजमेंट टेस्ट करके देख लेते हैं और देखते हैं किकस फून में कितनी अर्प्स एक पर दुबारा करके देख लेंगे एप असेसिंग टेस्ट के अभी तक अगर आप बात करें रेटमी 5 में वहाँ पर वीनर बन जाता है और यहां पर रैम मनेजमेंट के अगर में बात करें यहां पर आप देख सकते हैं फ्रेंट सब्वे सरफर्स 10OD में अभी तक रिस्टोर्ड है हालां कि 5a से व लेकिन जो एप्स थी उसको भी वो जादा देर तक अपनी रैम में रख पाया है अब हम बढ़ते हैं आगे की तरफ फ्रेंट्स और आगे की जो बजी हुई एप्स हैं उनको हम खोल के देखते हैं देखते हैं कि कौन सा फोन बहतर आगे की तरफ परफॉर्म कर पाता है और आगे की तरफ आप बढ़ें तो क्रिक बस भी यहां पर 10OD में जल्दी प्रसेस हो गया है तो यहां पर 10OD के पास अभी काफी बढ़ी एक लीड मैं पोलूंगा मिल चुकी है 10OD को यह दोनों ही फोन्स में सेम टाइम में प्रसेस हुई है और यहां पर यूट्यूब की अगर बात करें अगें फ्रेंस तो यहां पर आप देख सकते हैं बाकी की बजी हुई एपस में से जो एप प्रसेसिंग टेस्ट है वो 10OD काफी मार्जिन से यहां पर जीचुका है अगर हम अगें बात करें रैम मनेजमेंट टेस्ट की फ्रेंस हम देख लते हैं काफी सारी आप से दूसरी पर मैं कोई ज्यादा कमेंट्स नहीं कर पाऊंगा जो कि मैंने टाई आपको बता दिया है अब आप देख सकते हैं फ्रेंट्स दोनों ही फोन से हैं वाइफाइ से कनेक्टर हैं हम करने वाले हैं एक network speed test जो कि मैं net velocity नाम की एक app से कर रहा हूँ सबसे पहले हैं मैं दोनों ही फोन्स पर simultaneously इस app को रन कर रहा हूँ देखते हैं कि कौन सा फोनी आप पर बहतर speed जो है वो खीच पाता है या मैं बहुन बहतर speed आप आती है मेरे पास और यहां पर आप देख सकते हैं Redmi 5A के पास काफी ज़्यादा speed आप आई है अगर हम दोनों फोन्स पर simultaneously इस app को रन करते हैं इसके बाद हम एक एक करके इन दोनों ही फोन्स पर प्ले करने के कोश्री करते हैं friends अगर आप इन रिजर्ट्स को देखना चाते हैं तो आप पाउस करके आप देख सकते हैं अगेन यहां पर आप देख सकते हैं friends Redmi 5A network speed test में अगर मैं बात करूं वो जीच जाता है दोनों ही बार तो Redmi 5A में थोड़ी बहुत बहतर network speed आपको देखने के लिए मिल जाएंगी लास्ट में हमार पास पचा है app installation test friends जल्दी से इसको भी हम कर लेते हैं आप देख सकते हैं सेम ही एप को मैं दोनों ही फोन्स पर यहां पर install कर रहा हूँ Redmi 5A को काफी सारा टाइम जादा लगा app को install करने के लिए तो यहां पर आपने देख लिए friends 5 टेस्क हमने इस दोनों ही फोन्स पर किये अगर आपके कुछ और स्वाल हैं इस दोनों ही फोन्स के बारे में तो आप जल्दी से हमें बता सकते हैं निचे क्मेंट्स में अगर आप कोई वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलेगा friends और अगर आप हमारे चैनल पर आगे आने वाली ऐसे ही इंट्रस्टिंग वीडियोस देखना चाते हैं तो आप अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और आप उस बैद आइकन को तो बारा बिल्कुल भी मत भूलेगा friends ताके आपको हर वीडियो के नोट्सकेशन जल्दी से जल्दी मिलती रहे इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद friends